ओम नमः शक्ति शिवाय। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये कुछ पेंडेंट हैं और मैं ये पेंडेंट स्पेशली बनाती हूँ किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, उसी प्रॉब्लम से रिलेटेड मंत्रों को अभिमंत्रित करके। तो अगर आपकी कोई खास प्रॉब्लम है जो सॉल्व नहीं हो पा रही है और आपको ये पेंडेंट चाहिए तो आप स्क्रीन पे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टेक्ट करके ये पेंडेंट ले सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम पहले से बताएंगे अगर, तो फिर मैं उस प्रॉब्लम से रिलेटेड मंत्र से अभिमंत्रित करके ये पेंडेंट दूंगी। तो इससे हेल्प ज़रूर मिलती है, इससे प्रॉब्लम सॉल्व ज़रूर होती है, आपको रिलीफ ज़रूर मिलती है। जो भी आपकी जिस भी तरीके की प्रॉब्लम होती है उसी उसी प्रॉब्लम से रिलेटेड मंत्र से अभिमंत्रित करके मैं ये पेंडेंट बनाती हूँ और जिसको भी ये मिलते हैं उनकी प्रॉब्लम ज़रूर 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 सॉल्व हुई है। अगर आपको नीड है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं, ये पेंडेंट मंगा सकते हैं। ये आपकी लाइफ में काफ़ी काफ़ी पॉजिटिविटी ला देंगे। जो आपकी विश होगी वो ज़रूर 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 पूरी होगी। चलिए अब मैं वीडियो शुरू करती हूँ। यूनिवर्स प्लीज़ गाइड कीजिए कि मेरे व्यूअर्स के लिए क्या जानना ज़रूरी है, ऐसा क्या है जो जिसको वो अप, अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करके अपने अपना जीवन बेटर बना सकते हैं, अपनी ज़िंदगी में खुशियाँ ला सकते हैं, अपनी लव लाइफ, मैरिड लाइफ और अपनी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी कर सकते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए कि मेरे व्यूअर्स के लिए आपका क्या मैसेज है, क्या जानना ज़रूरी है मेरे व्यूअर्स के लिए। प्लीज़ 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 गाइड कीजिए। तो यहाँ पे फर्स्ट कार्ड है यूनिवर्स की ओर से, king of swords, next eight of swords and three of wands. Next card है यहाँ पे एट ऑफ वैंड्स। एट की सिंक्रोनिसिटी आपको हो रही होगी तो ज़रूर कोई ना कोई मैसेज आपके लिए है। नेक्स्ट यहाँ पे nine of wands and two of cups. Next card है यहाँ पे three of cups. Wow, very nice. मैं अभी एक्सप्लेन करूँगी आपको सारे कार्ड्स। यहाँ पे देखिए बॉटम ऑफ द डेक में दिखा देती हूँ आपको। वाओ, फोर ऑफ वैंड्स, इतना प्यारा मैसेज दे रहे हैं यूनिवर्स। चलिए मैं आपको कार्ड बता रही हूँ। यहाँ पे देखिए फर्स्ट कार्ड जो आया है किंग ऑफ सोर्ड्स, आप जो देख रहे हैं ये कार्ड किंग ऑफ सोर्ड्स का मतलब है कि आप कि कहीं ना कहीं आपका ईगो तोड़ा गया है। आप बहुत ज़्यादा कैसे थे कि डोमिनेटिंग नेचर के हो रहे थे और ज़रा ऐसी बातों पे आपका ईगो हर्ट हो रहा था, ऐसा कुछ था आपके साथ में। और आपको डिवाइन ने किंग बनने ही भेजा है, लेकिन किंग, हर किंग के, हर एम्परर के अपने अपने प्रिंसिपल्स भी होते हैं। अगर कोई किंग इस तरीके से रिएक्ट करे कि वो मतलब हिटलरशिप दिखाए, अगर इस तरीके से वर्क करेगा तो ज़िंदगी मतलब दूसरों के लिए आप क्या कर पाओगे। शक्ति, शक्ति तब काम आती है जब हम दूसरों की भी मदद कर रहे हैं, और शक्ति सिर्फ अपने भलाई के लिए, अपने, अपनों के लिए आ रही है, तो इसका मतलब हम डिवाइन पावर का दुरुपयोग कर रहे हैं। और जब कोई सोल डिवाइन पावर का दुरुपयोग करती है तो डिवाइन उसको सबक सिखाते हैं। तो आपके साथ कुछ ऐसा हुआ है कि जो आपके अंदर स्ट्रेंथ तो बहुत है, पावर बहुत है और लॉजिकल बहुत हैं आप, आप दिमाग बहुत लगाते हो, जो कि सही भी है। यहाँ पे यूनिवर्स ये बिल्कुल नहीं करे कि आपने कुछ गलत किया है, लेकिन यूनिवर्स ने, यानी ईश्वर के जिस रूप को मानते हैं आप, जिस भी रिलीजन से हैं, तो आपके थॉट्स से वो चीज़ें रिमूव करी हैं जो चीज़ें आपके लिए हेल्पफुल नहीं थी। आपको लग रहा था मेरे लिए वो सही है, लेकिन डिवाइन के अकॉर्डिंग वो आपके लिए सही नहीं थी। तो ऐसे थॉट प्रोसेसेस आपके चेंज करे गए हैं। कुछ थिंकिंग पैटर्न में आपका चेंज ज़रूर आया है, और जो चेंज आया है ऐसा नहीं है कि आपने लॉजिकल होना छोड़ दिया है, लेकिन सही वे में लॉजिकल होना, चीज़ों को एक होता है तर्क, दूसरा होता है कुतर्क। तो कहीं कहीं आप पहले अगर कुतर्क दे दिया करते थे कि नहीं मेरी बात सही है, अब वो if what चाहे जैसे भी करें मुझे मेरी बात सही करनी है, तो डिवाइन ने यहाँ आपको ये समझाया है कि हर समय तुम्हारी बात सही नहीं हो सकती, दूसरों को भी एक्सेप्ट करना सीखो। कुछ ऐसा आपके साथ हुआ है, इसीलिए किन्हीं किन्हीं एस्पेक्ट से, किन्हीं पॉइंट ऑफ व्यू से आपका कहीं ना कहीं ईगो भी हर्ट हुआ है, आपका ईगो तोड़ा गया है। ईगो का मतलब क्या होता है? ईगो का मतलब होता है कि मैं जो कह रहा हूँ, मैं जो कर रहा हूँ, कर रही हूँ, वही सही है। तो वो आपका तोड़ा गया है। इसके लिए आपको हताश निराश होने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ देखिए, एक जब कोई हम प्लांट लगाते हैं, जब उसमें बहुत ज़्यादा झाड़ियाँ होती हैं, जैसे कि डेकोरेशन के लिए प्लांट होते हैं ना कुछ, अब मैं मैं बहुत टॉल ट्रीज़ की बात नहीं कर रही हूँ, उन, उन वो तो फिर अब फ्रीडम होती है, उनको तो फैलते रहते हैं। लेकिन जब हम अपने घर में या अपने लॉन में कहीं डेकोरेटिव प्लांट लगाते हैं तो फिर उनकी कटिंग करते रहते हैं ताकि वो एक्स्ट्रा इधर उधर ना ना जाएँ। तो ये जो जो सोल्स हैं, जो डिवाइन से कनेक्टेड हैं, कनेक्टेड हैं, जो डिवोशन की एनर्जी यहाँ स्प्रेड करने आए हैं, तो आप वही मान लीजिए कि ये जो धरती है ये डिवाइन का लॉन है, इसमें डिवाइन ने अपने प्लांट सैपलिंग कर रखी है उन्होंने, ऐसे आप जैसे डिवोटी सोल की के थ्रू। और आप लोग ज़रा सा भी आपके जो थॉट प्रोसेस है वो ज़रा सा भी डिस्टर्ब होगा, यानी जो ब्रांचेस ज़रा सा भी इम्बैलेंस होगी, मतलब इरेगुलर होगी, जहाँ मर्जी आए वहाँ फैलना शुरू होगी, वैसे ही वो <laughs> ब्रांच काट दी जाएगी। तो ऐसे ही आपके कोई थॉट्स आपके आपके रिमूव करे गए हैं, वो आपके लिए हेल्पफुल नहीं थे। तो अब अगर पेड़ ये शोक मनाए कि अरे मेरी वाली ब्रांच टूट गई, तो वो पेड़ की नासमझी होगी, अरे वो ब्रांच टूट गई कोई बात नहीं, नई ब्रांच निकलेगी। आप जो जो ट्रिमिंग की गई ना आपकी, जो जो काट छांट की गई है आपके थॉट्स की, वो आपके लिए बेनिफिशियल थी। तो इसलिए आप बिल्कुल अफसोस ना करें। और देखिए वो जो टूट गया है, वो जो, वो जो थॉट्स आपके चेंज करे गए हैं, आपको लग रहा है कि सब खत्म हो गया, आपको लग रहा है अब, अब तो बस कुछ नहीं हो सकता, अब मैं उलझ गया, उलझ गई, तो इन सारी बातों में आपको नहीं फंसना है। ये, और अगर आपको लग रहा है कि आप अभी स्टक हो, तो यहाँ पे मुझे तो ऐसा लग रहा है कि आप पे भले ही कोई स्पेल किया गया हो, कोई ब्लैक मैजिक भले ही किया गया हो, जिस किसी भी एनर्जी की वजह से आपको अभी स्टक एनर्जी फील हो रही हो, ये स्पेल वगैरह और ये ब्लैक मैजिक वगैरह भी अगर आप पे हुआ है अभी इस समय, तो कोई बात नहीं, ये भी डिवाइन की मर्जी से ही हुआ है। वो कोई कार्मिक अकाउंट था जिसकी वजह से आप पे हुआ होगा, तो आप निगेटिव फील कर रहे हैं, आप स्टक एनर्जी में आ रहे हैं, और डिवाइन ने आपको उससे प्रोटेक्ट नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि उससे आपकी कोई लर्निंग कनेक्टेड थी, कुछ सीखना था आपको। और क्या सीखना था? अगर किसी से, हम बच्चों से जब ये कहते हैं कि बेटा ऐसा मत करो तुम्हें चोट लग जाएगी, ऐसा हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो, तो बच्चे उस बात को एक्सेप्ट नहीं करते हैं जब तक वो कर ना लें, उनको चोट लग ना जाए। जब लग जाती तो अपने आप उससे भागने लगते हैं। तो कुछ ऐसा ही था, आप एक, एक पैटर्न पे चल रहे थे, आपको, आप कुछ, कोई ऐसा थॉट था, कोई ऐसी मैथोलॉजी, कुछ आपने सोच रखा था, माइंडसेट कर रखा था, नहीं ऐसा ही होता है, ऐसा ही होना चाहिए, कुछ ऐसा आपने कर रखा था, तो उसी से कोई आपको चोट पहुँची है, आप हर्ट हुए हो, तब आपको एहसास हुआ कि नहीं मैं तो गलत सोच रहा था, सोचते ऐसा नहीं होता है या ऐसा होता है। तो अगर कोई ब्लैक मैजिक, कोई स्पेल आप पे सक्सेस हुआ भी है, वो सिर्फ इसलिए हो गया है कि डिवाइन ने भी सोच लिया था, डिवाइन का भी प्लान था कि ये हो जाने दो तभी इसको ये लर्निंग मिलेगी, ये लर्निंग इसको इसी तरीके से मिलेगी। <laughs> तो आपको कोई लर्निंग दी गई है, आप हताश निराश बिल्कुल ना हो, इस तरह से आंखों में पट्टी बांध के ना बैठें। अब ये वीडियो आपको मिला ना, तो डिवाइन एक, एक वो होता है ना कि जब हमारा कोई अपना होता है तो हम, हमें डांट भी देगा और उसको पता होगा कि मैंने इसको डांटा है, इसको हर्ट हुआ है, ये लर्निंग ले ले, उसको बाद, उसके बाद हम इसको प्यार से मना लेंगे। ऐसा बहुत बार होता है कि हम भी बच्चों को, अगर आप लोग भी ऐसा करते हो कि बच्चे को पहले डांट दिया फिर जाके उसको प्यार से मना लिया, तो ये <laughs> डिवाइन ने पहले आपको डांटा है, आपका ईगो तोड़ा है, फिर ये वीडियो दिया आपको, आपको प्यार से मना रहे हैं कि बेटा मैंने ये इसलिए किया था, तुम्हारे लिए लर्निंग ज़रूर थी, अब तुमने लर्निंग ले ली है, चलो ठीक है, अब तुम आगे चलो, मैं हूँ ना तुम्हारे साथ। तो आप अगर कोई स्टक एनर्जी फील कर रहे हैं उससे बाहर बिल्कुल निकल आइए, बिल्कुल वो एनर्जी आपके लिए है नहीं, वो सिर्फ डाली कुछ टाइम के लिए डाली गई थी आप पे। और ये दो तरह से हो सकती है, कोई स्पेल वगैरह भी हो सकता है और ऐसा भी हो सकता है कि डिवाइन ने खुद आपके काम रोक दिए हो, आपके काम होने नहीं दिए हो कि नहीं अभी मत करो, ये अभी अभी टाइम नहीं आया, अभी डेस्टाइन टाइम नहीं आया, क्योंकि डिवाइन ने आपको किसी पर्पज़ से भेजा है धरती पे, उस पर्पज़ के लिए अभी आप रेडी नहीं हो पाए हैं कुछ करना अभी कुछ। देखिए एक, एक बड़ी रेस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए हमारे अंदर उतनी स्किल भी होनी चाहिए, उतना पेशेंस भी होना चाहिए, उतनी नॉलेज भी होनी चाहिए। और वो चीज़ शायद अभी ईश्वर की नज़रों में, मैं नहीं बोल रही हूँ ऐसा, ईश्वर की नज़रों में अभी आप परफेक्ट नहीं थे। एक, एक जो परफेक्ट ड्राइवर होता है, देखिए एक प्लेन एरिया में ड्राइविंग करना अलग मैटर होता है, लेकिन माउंटेन एरिया में, किसी वैली में, किसी माउंटेन पे जाके, किसी हिल स्टेशन पे जाके ड्राइविंग करना बात अलग होती है। वहाँ पे वहाँ के ड्राइवर ही कर पाते हैं। एक प्लेन एरिया में ड्राइविंग करने वाला ड्राइवर वहाँ इतना एक्सपर्ट वे में ड्राइविंग नहीं कर सकता। तो आपको अगर डिवाइन ने ये डिसाइड किया है कि तुम्हें जाके हिल स्टेशन पे जाके, ऐसे वैली में जाके, इस तरीके से जाके आपको ड्राइविंग करनी है, और आप सोच रहे हो कि नहीं मुझे ड्राइविंग आ तो गई, मैं तो प्लेन, मैं कितनी अच्छी ड्राइविंग करता हूँ, <laughs> तो डिवाइन कह रहे हैं कि तुम्हें यहाँ के लिए चुना ही नहीं है मैंने, मैंने तुम्हें वहाँ पे जाके इतने उबड़ खाबड़ जगह पे जाकर ड्राइविंग के लिए चुना है और उसके लिए तुम अभी परफेक्ट नहीं हो, तो ये चैलेंजेस फेस करो। तो डिवाइन ने आपके सामने वो चैलेंजेस डाले कि ये चैलेंजेस फेस करो तब परफेक्ट हो गए ऐसी मुश्किल जगह पर ड्राइविंग के लिए। मैंने ये एग्जाम्पल दिया, इससे आप कंडीशन समझिएगा। अगर आप स्टक एनर्जी में थे तो वो इसलिए था कि आपको रोक दिया गया था कि अभी रुको, तुम्हें अभी और सीखना, अभी और सीखना। एक, एक, एक माँ की तरह, जैसे एक माँ या माता पिता कहते हैं ना कि अभी रुक जाओ, पहले ये सीख तो लो, पहले ऐसा कर तो लो, तब जा, तब तो जाना वहाँ पे। तो वही आपके साथ हुआ है। डिवाइन ने बड़े प्यार से, अब मैं तो बोल रही हूँ प्यार से, आपको भले ही खराब लगा हो, आपको आप भले ही आप स्टक एनर्जी में जो गए हैं ना, जो काम आपके बिगड़े हैं, जो काम आपके रुके हैं, आपको खराब भले ही लगा हो, लेकिन आपको खराब लगे तो क्या हुआ, भगवान तो वही करेंगे जो आपके लिए बेनिफिशियल होगा। भगवान ने आपके साथ जो किया बहुत अच्छा किया है, आपके, आपके लिए लर्निंग बहुत ज़रूरी थी। और नेक्स्ट कार्ड देखिए, यहाँ पे थ्री ऑफ वैंड्स आया। थ्री ऑफ वैंड्स का मतलब क्या है यहाँ पे, जब वहाँ पे आप रुके हो ना, ठहराव, अब भागे जा रहे थे ना, भागे जा रहे, एक बच्चा होता है कि मैंने भी अपनी लाइफ में ऐसे बच्चे देखे हैं कि चिलचिलाती जून की धूप है, बच्चे, अब बच्चे तो बच्चे हैं ना, उनके मन में क्या आ जाए, उन्होंने भागना शुरू कर दिया, उन्हें कोई मतलब नहीं कि मेरे पैर चल रहे हैं। मैंने ऐसे बच्चे देखे हैं, मैंने फॉलो किया ऐसे बच्चों को, घर से भाग खड़ा हुआ बच्चा, मैं उसके पीछे पीछे भाग रही हूँ, उसको पकड़ रही हूँ, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, मेरे पैर चल रहे हैं, उसके पैर नहीं चल रहे, उसको भागना है। तो कुछ ऐसा ही आपने करा है कि आप भागे जा रहे हो, भागे जा रहे हो, अपने पाथ पे जा रहे हो, जा रहे हो, जा रहे हो, डिवाइन कह रहे हैं रुक जा बेटा, रुक जा, इधर नहीं जाना है, ये तेरे लिए नहीं है, ये पाथ तेरे लिए नहीं है, तू रुक जा, तुझे ये करना है, रुक जा, रुक जा। वो आवाज़ दे रहे थे, आप नहीं रुके। <laughs> तो डिवाइन, डिवाइन ने कोई बड़ा ज़बरदस्त प्लान किया। एक आ, कुछ मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कि एक पिक्चर मुझे फील हो रही है। आप, आप सोच के देखिए कि मान लीजिए, मान लीजिए आप एक छोटे से बच्चे हैं और आप मटर गश्ती में भाग रहे हो, ऐसे ही भाग रहे हो, मस्ती करके भाग रहे हो, और माँ को पता है कि आगे जो रास्ता है वो सही नहीं है, वहाँ आपको चोट लग सकती है, तो माँ आपके पीछे पीछे भाग रही है कि बेटा रुक जा, रुक जा, चोट लग जाएगी, रुक जा, रुक जा। माँ भाग रही है, आपको नहीं सुनना है। आगे से आपके फादर आ रहे थे, माँ ने आपके फादर को आवाज़ दी, इसको पकड़ना ज़रा, इसको ज़रा दो चपत तो लगाना, इसको भागे जा रहा है, सुन नहीं रहा है मेरी बात। तो आगे आपके फादर आ रहे थे, उन्होंने आपको पकड़ा और बोले तुझे माँ बुला रही, सुनाई नहीं दे रहा था तुझको, दो चपत लगाई, पकड़ के वहीं खड़ा कर दिया, चलो अब घर पे। तो वो कुछ ऐसा आपके साथ हुआ है, जो, जो कुछ भी अभी आप इस एनर्जी से गुजरे हो, आपके जो काम बिगड़े हैं, जो काम रुके हैं, वो सिर्फ इस वजह से रुके हुए हैं कि आप जिस वे में जा रहे थे वो आपके लिए बेनिफिशियल नहीं था, इसलिए आप रुकें। अब जब ऐसी सिचुएशन आती है कि बच्चा भाग रहा था, गलती कर रहा था, पीछे माँ खड़ी है और आगे आगे पिताजी खड़े हैं, अब क्या करें, तब बच्चा क्या करता, तब उसकी जो दशा होती है ना, वो चुपचाप सहमा सा, तो उसको ये भी डर नहीं है कि अब मेरे साथ क्या होगा, क्योंकि पता है उसके पेरेंट्स हैं, पेरेंट्स ही उसको सबक सिखा रहे हैं, और इतना डर भी है कि गलती कर दी है, अब अब पिटाई भी हो सकती है। तो वो वो सिचुएशन मुझे आपकी फील हो रही है कि आपको पता है कि गलती तो हो गई है, अब क्या करूं, डिवाइन ने डांटा तो है, लेकिन ये भी पता है कि डिवाइन ने जो किया है वो अच्छा किया है। तो इस एनर्जी में आके आप एनालिसिस कर रहे हो कि मुझे क्या करना चाहिए था। और अब मैं आपको ये आइडिया, ये गाइडेंस ज़रूर दूंगी कि एक शैतान बच्चे की तरह आप ये मत सोचना कि अब अगली बार जब मैं भागूंगा ना तो मैं इस तरीके से नहीं भागूंगा, अब चुपचाप भागूंगा, माँ जान ही ना पाए, और ऐसी दिशा में भागूंगा जिस जिससे सामने से फादर ना आ रहे हों। <laughs> ऐसी प्लानिंग आप नहीं करना, क्योंकि पेरेंट्स से बच्चों की हरकतें छुप नहीं सकती। हम कितने भी सयाने हो जाएं, लेकिन ऊपर वाला तो फिर परमात्मा है, वो उसके आगे हमारी नहीं चल सकती। इसलिए ऐसी शरारतें नहीं करना। आपको चुपचाप या अच्छे मासूम से नादान से क्यूट क्यूट बच्चे की तरह आपको ये कहना है कि हे ईश्वर, आप मेरे लिए बेस्ट करोगे, आप जो कर रहे हो वही अच्छा है, आप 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 बताइए मुझे क्या करना है, अब अब नहीं भागूंगा, अब नहीं भागूंगी, आप जैसा कहोगे मैं वैसा करूंगी करूंगा। चुपचाप शराफत से आपको ईश्वर से ऐसा बोल देना है। और आप बोलते हुए दिख रहे हो, थ्री ऑफ वैंड्स की एनर्जी में खड़े हो ना, यही कह रहे हो कि ठीक है आप जैसा कहेंगे मैं वैसे ही करूंगा। मुझे बच्चों वाली एनर्जी आ रही, कोई है, कोई ईश्वर को अपना माता पिता मानता है, आप ऐसा कोई सोल ऐसी है, किसी का ऐसा ही लगाव है ईश्वर से कि वो मेरे माता पिता हैं, तो आपने शरारत की है तो ईश्वर ने थोड़ा सा डांटा आपको, उसमें क्या हो गया, डांट तो पड़ती रहती है, बच्चे ही डांट खाते हैं, बड़े भी खा लेते हैं, लेकिन कोई बात नहीं। जब अपने को बच्चा मानोगे ना, अपनी सोल को बच्चा मान के ईश्वर को माता पिता मानोगे तो जिंदगी ही संवर जाएगी। तब जाके आप एनालिसिस कर रहे हो कि अब ऐसे नहीं करेंगे, अब ऐसे गलती नहीं करेंगे, अब पेरेंट्स पेरेंट्स जो कहेंगे वो करेंगे। अब माँ ने अगर बोला था कि रुक जाओ तो मुझे रुकना था, अगर माँ के कहने पर रुक जाता तो पापा की चपत नहीं लगती। तो ये चीज़ आपको समझ आ रही है, इसीलिए आप एनालिसिस कर रहे हो और ये वीडियो आपको प्यार से समझाने के लिए ही मिला है। डिवाइन आपको प्यार से बता रहे हैं कि बेटा ये सब तुम्हारे साथ जो हुआ है वो मैंने इसलिए किया है, तुम्हें सबक सिखाना था। तो अब आपने स्ट्रॉन्ग डिसीजन लिया है कि मुझे ये जो लर्निंग आपको मिली है ना, जो अभी आपके साथ जो कुछ हुआ है, उलट पुलट जो हुआ है, ये बहुत बड़ी लर्निंग मिली है। इस लर्निंग को आप कभी भूलोगे नहीं, इस लाइफ में नहीं भूलोगे। और अगर आप नेक्स्ट बर्थ में आओगे तो आपको आपकी सोल में ये नेक्स्ट बर्थ में भी ये ये लर्निंग रहेगी। अब ये जो जो इश्यूज था, जो इशू का मतलब है कोई कोई हमारी एनर्जी ज़रूर होती है, कुछ हमारी आदत होती है, कुछ खराब आदत, खराब आदत का मतलब है कि हर किसी में अच्छाइयाँ बुराइयाँ होती हैं। तो वो कोई कोई ब्लॉकेज था जिसको आप पकड़ के चल रहे थे, तो वो ब्लॉकेज क्लियर कर दिया गया और वो अब हमेशा हमेशा के लिए रिमूव हुआ है। और देखिए उसके बाद देखिए जैसे ही आप एनालिसिस करने लगे, आपको डिवाइन का प्यार महसूस होने लगा। ये वीडियो आपको मिला है तो मैं पता नहीं क्यों मैं कॉन्फिडेंट हो रही हूँ कि आपको सच में ईश्वर का प्यार महसूस हो रहा होगा। आप अगर मैं मैंने यहाँ से जो बोला है अभी कि एक बच्चे की जो मैंने पिक्चर क्रिएट करने की, मूवी क्रिएट करने की कोशिश की है कि एक बच्चा खड़ा है, ऐसे शैतानी करके भागा है, तो वो जब आप वहाँ जब अपने आप को उस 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 पिक्चर में जब आप अपने आप को खड़ा कर रहे होगे तो सच में आप ईश्वर का प्यार महसूस कर पा रहे होगे। और देखिए ईश्वर का प्यार सच में बरस रहा है आप पे। एट ऑफ वैंड्स आया है, सच में ईश्वर का प्यार आप पे बरस रहा है। और जब एक बच्चा गलती करके एक्सेप्ट कर लेता है, हाँ मेरे से गलती हुई, अब मैं कभी ऐसी गलती नहीं करूँगा करूँगी, और फिर कुछ अच्छा कर देता है बच्चा, कोई लर्निंग ले लेता है कि वो वो खुद ऐसा, अगर वो अपनी ज़ुबान से कहता है कि हाँ मैंने ये गलती की थी, मुझे ये करना नहीं चाहिए था, मम्मा सॉरी, मम्मा पापा से सॉरी अगर वो बोलता है और बड़े प्यार से, तो माता पिता का आप फील करो, अगर आप पेरेंट्स हैं तो आप फील कीजिए, अगर आपका बच्चा अगर सॉरी बोलता है आपसे और बड़े प्यार से आपको हक करके बोलता है तो आपकी दिल की क्या दशा होती होगी। मतलब ऐसा लगता है कि बस अब इस इस पे तो जान न्यौछावर कर दो। वही एनर्जी है यूनिवर्स की, वही एनर्जी आप पे बरस रही है, जो आपको डिवाइन ने थोड़ी सी चपत लगाई है, आपको जो लर्निंग दी है, आपने लर्निंग ली और उस लर्निंग में आपको ईश्वर का प्यार महसूस हुआ। और फिर जो आप आप अपने डिवाइन को thank you बोल रहे हो जो लर्निंग देने के लिए, और ईश्वर से जो कह रहे हो कि हे ईश्वर मैं गलती करूं तो ऐसे ही, चाहे जैसे, चाहे डांट के, चाहे प्यार, जैसे चाहो वैसे मुझे संभाल लेना। जो आप इस तरीके की बातें कर रहे हो ना, ईश्वर मैं क्या कहूँ, मैं मैं ईश्वर की एनर्जी, ईश्वर का प्यार, मैं मैं होती कौन हूँ, मैं कैसे एक्सप्लेन कर पाऊंगी। इतना प्यार आप पे बरस रहा है, अनकंडीशन, ईश्वर तो अनकंडीशनल लव ही करते हैं। आप पे ब्लेसिंग्स बरस रही हैं, प्यार आशीर्वाद बरस रहा है आप पे, क्योंकि आप वैसे बन गए जैसा ईश्वर बनाना चाहते थे। क्यों बनाना चाहते थे? ईश्वर का अपना कोई स्वार्थ नहीं था, इसलिए बनाना चाहते थे कि वैसा बन के ही आप मिसाल बनोगे, याद करे जाओगे, नाम अमर होगा आपका। इसलिए आपको वो टफ ट्रेनिंग से गुजारा गया था। और वो प्यार ईश्वर का, मैं फील, मेरा हार्ट चक्र बहुत लाइट फील कर रहा है, मुझ मेरे मुझ में वो प्यार उमड़ रहा है, वो वात्सल्य उमड़ रहा है। आज ये, ये एनर्जी ना, ये वीडियो बिल्कुल एक वात्सल्य वाली एनर्जी है। कोई है जो ईश्वर से माता पिता या भाई बहन कुछ भी मान लो, वो एक एक प्रेम वाली जो भक्ति वाली जो एनर्जी होती है ना, भक्ति की जो एनर्जी है, वो वो एनर्जी है। मुझे वो जो वात्सल्य, वात्सल्य आप समझ सकते हैं, फील कीजिएगा कि एक माँ जब बच्चे पे प्यार न्यौछावर करती है तो वो क्या वात्सल्य होता होगा उसका। वो ईश्वर का आपके लिए बरस रहा है और वो मैं अपने हार्ट चक्र पे फील कर पा रही हूँ। यहाँ देखिए, <laughs> ये आप खड़े हो, कैसे खड़े हो?
आपको, आपने ना लर्निंग ले ली है, डिवाइन ने इतना प्यार कर दिया है। अब जब शैतानी करी थी आपने, आप भागे थे, आप लर्निंग नहीं ले रहे थे, माँ बुला रही थी, एग्जाम्पल जो मैंने दिया था, तो फिर डिवाइन ने थोड़ी सी चपत भी लगाई थी आपकी लर्निंग के लिए, थोड़ी सी चोट भी लग गई थी। चोट लग जाएगी मतलब चोट लगने का मतलब है कि आ, वो उस समय का जो पेन था जब आपको, आपके साथ कुछ, आपके कोई काम रुके या आपने किसी, किसी ने आपको हर्ट किया, तो वो पेन जो मिला था वो पेन याद तो है ना आपको, याद तो रहता है, वो पेन याद है, लेकिन आपको ये सुकून है कि चलो अच्छा हुआ। एक, एक मुश्किल से जो निकल के आते हैं ना, मुश्किलों भरे समय से, कि चलो अच्छा हुआ, उस टाइम पे ज़रूर परेशान ज़रूर थे, लग रहा था सब कुछ ख़राब हो रहा है, लेकिन नहीं, वो अच्छा था, अच्छा हुआ वो सब हो चुका। जैसे कि महाभारत का युद्ध जब होने वाला था तो हर किसी ने टालने की कोशिश की थी, मैक्सिमम जो बुद्धिजीवी लोग थे उन्होंने टालने की कोशिश की थी, माँ गांधारी भी बहुत परेशान हुई थी, लेकिन जब युद्ध डिसाइड हो ही गया कि हाँ अब कुरुक्षेत्र में जाना ही, अब युद्ध होना ही है, जब ये डिसाइड होने लगा, माँ गांधारी समझ गई कि अब नहीं बच सकते, अब युद्ध हो गई, तब माँ गांधारी इस एनर्जी में आ गई थी कि ये युद्ध अगर होना ही है तो फिर मैं चाहती हूँ कि अब ये युद्ध हो और समाप्त हो। क्यों? क्योंकि वो, वो डर था ना, ये युद्ध होगा तो कितना बड़ा विनाश होगा। जब युद्ध डिसाइड हो गया तब अब, अब क्या, क्योंकि अब हीलिंग कहाँ से मिलेगी, अब क्लाइमेक्स क्या है, तो युद्ध हो और ख़त्म हो। मतलब जो जिस परिस्थिति से अभी गुजर रहे हैं कि हाय युद्ध होगा तो ऐसा होगा वैसा होगा, तो अब हो ही रहा है तो हो, ख़त्म हो। मतलब उस विनाश को, उस, उस आ, इत, इतनी, इतने दर्द को फिर एक्सेप्ट कर लिया कि अब इसके बाद ही सुकून मिलेगा। फिर उस सुकून को याद किया कि ये जब निपट जाएगा, ये ख़त्म हो जाएगा, चलो तब तो सुकून मिलेगा। अभी तो इस दर्द में थे कि हाँ ये होने वाला है, ना हो ना हो, लेकिन हो गया ना, अब डिसाइड हो गया ना, तो चलो अब डिसाइड हो गया तो फिर अब हम इसको और बर्दाश्त नहीं कर, अब ये हो के जल्दी निपट जाए। तो उस वो एनर्जी मुझे आपकी फील हो रही है कि कुछ आपके लिए भले ही कुछ ऐसी कोई सिचुएशन जो आपको फेवरेबल ना लग रही हो, लेकिन आप इतने स्ट्रांग हो गए हो कि ये हो रहा है ना, चलो ठीक है अब हो हो और निपटे, मैं भी देखता हूँ, देखती हूँ, देखती हूँ कि जो होना होगा हो, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो वो बिंदास इसी एनर्जी में आपको लाने के लिए आपके काम अभी रोक दिए गए थे, इसी एनर्जी में लाने के लिए आपको कोई, आपको स्टक एनर्जी में डाला गया था। किस एनर्जी में? कि फियर की जो वो जो होती है ना कोडिपेंडेंसी और एक इनसिक्योरिटी की एनर्जी, बहुतों की इनसिक्योरिटी की एनर्जी से एनर्जी को रिलीज करने के लिए आपको इस एनर्जी में डाला गया था कि हाय ऐसा हो जाएगा, हाय वैसा हो जाएगा, हाय ऐसा ना हो जाए, ये हाय तौबा जो होती है ना, उससे निकालने के लिए आपको इन सारी एनर्जीज में डाला गया था, स्टक किया गया था।
और उसी एनर्जी से आपको निकाल लिया गया, आप निकल गए। अब आप वो होता है ना एक बिंदास जिंदगी जीना, डू एंड डाई, क्या रे होना क्या है, एक दिन तो दुनिया से जाना है, डरना किस बात का, ईश्वर मेरा मेरे हैं और मैं ईश्वर का हूँ, ईश्वर की हूँ, किस बात का डर। फिर वो जो एनर्जी में आए हो, इसी एनर्जी में लाने के लिए आपके साथ अभी पिछले समय में जो कुछ हुआ है, या फिर अभी प्रेजेंट में आप अगर ऐसा कुछ फील कर रहे हो, आप स्टक हो, आपके काम रुक रहे हैं, तो वो सिर्फ इसीलिए रुक रहे हैं कि आपको इस एनर्जी में डालाया जा रहा है कि बिंदास खेलना है। जो क्रिकेट का गेम होता है ना, क्रिकेट जो होता है, क्रिकेट में लास्ट बॉल पे अगर लास्ट बॉल ऐसा हो जाए कि लास्ट बॉल डिसाइड करेगी कि हम जीतेंगे या हारेंगे, तो फिर लास्ट बॉल जब होती है ना, तो उस पर प्लेयर ये नहीं सोचता है कि इस पर कहीं मैं आउट आउट ना हो जाऊं। फिर उस बॉल को वो खुल के खेलता है कि अगर दो रन बाकी है तो इस पे इस पे फोर रन आ जाए या सिक्सर आ हो जाए, क्योंकि फिर वो, वो ये नहीं सोचता कि मैं आउट होऊंगा, मेरा विकेट बच जाए, क्योंकि लास्ट बॉल है, लास्ट बॉल है तो विकेट बचा के क्या करेंगे, आप इसको खुल के खेलो कि जो एक दो रन बाकी बचे हैं वो मिल जाएं। उस उस तरीके का मतलब फ्री होके फियरलेस की एनर्जी में लाने के लिए आपके साथ ये सब कुछ किया गया, आपको इस सारी इस सारी एनर्जी में डाला गया। अगर आप इस एनर्जी में अभी भी हो, यानी ठहरी हुई एनर्जी में काम नहीं बन रहे हैं और आपको लग रहा है कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है, ऐसा लग रहा है कुछ नहीं हो सकता, जो होपलेस की एनर्जी है, इन सब में इसीलिए डाल डाला गया कि इतनी ज़्यादा एनर्जी जब आप सफो मतलब सफोकेशन आपको हो जाएगा तो फिर आप फ्री हो जाओ कि अब जो होना है सो हो, मैं मैं नहीं डरना, बहुत सोच लिया। मतलब डर से आपको उकताया जा रहा है, आप डर से उकता जाओगे और हो सकता है आप उकताने लगे हो कि डर डर के क्या फ़ायदा, जो होना होता है वो तो हो जाता है ना, तो डरने से फ़ायदा क्या है, जो होना होगा वो तो होगा ना, आप नहीं डरना मुझे, हो जो होना हो। इसी फियर, आपको फियरलेस और इनसिक्योरिटी की एनर्जी से निकालने के लिए आपके साथ जो कुछ अभी हुआ है वो आपके भले के लिए हुआ है। और देखिए क्यों ये सब क्यों ज़रूरी था आपको, क्योंकि आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, आप ट्विन फ्लेम हैं, कोई पर्सन है जो आपकी ही सोल है, आप कोई पर्सन ऐसा है जो आपके ही जैसा है। ट्विन फ्लेम भी हो सकते हैं आप, सोलमेट भी हो सकते हैं। आप ट्विन फ्लेम सोलमेट जर्नी में हैं। अगर आपको ऐसे वीडियोस मिल रहे हैं तो यहाँ से क्लैरिफिकेशन है आपको कि आप सच में ट्विन फ्लेम सोलमेट जर्नी में हैं और इसीलिए आपकी ये लर्निंग चल रही है। हो सकता है कोई ऐसी डीएफ है, ऐसी क्या आप लोग जानते होंगे, कई लोग ऐसे हैं जो जानते हैं कि मैं ट्विन हूँ और ट्विन फ्लेम जर्नी में हूँ और मुझे मेरी ये मेरी ये लर्निंग चल रही है। तो ये वीडियो आपको गाइड कर रहा है कि हाँ सच में आपकी ये लर्निंग थी और अब आप ये एक्सेप्ट कर पा रहे हो कि ये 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 ज़रूरी था मेरे लिए। और क्यों ज़रूरी था, क्योंकि ब्लॉकेज हील होते हैं, ट्विन फ्लेम सोलमेट जर्नी में ब्लॉकेज हील होते हैं। तो आपका ये ब्लॉकेज, ये इनसिक्योरिटी और हो सकता है जल्दबाजी वाली एनर्जी और चीज़ें सोच समझ के ना करना, बहुत सारे ब्लॉकेज थे, वो ब्लॉकेज आपके रिलीज़ कराए गए हैं। आपको लग रहा है कि अभी नहीं हुए रिलीज़ तो बहुत जल्दी आने वाले टाइम में, यानी कुछ दिन में, दो चार छः दिन में आप फील करोगे कि आप इस एनर्जी में आ जाओगे कि जो होना है सो हो। बिंदास जीने वाली एनर्जी जो होती है, बिंदास, बिंदास वर्ड आपने अगर सुना है तो वो उस एनर्जी में आपको लाया जा रहा है। बिंदास का मतलब होता है द फूल की एनर्जी मान लीजिए, केयर फ्री होना कि, और केयर फ्री का मतलब ये नहीं है लापरवाही नहीं, केयर फ्री का मतलब लापरवाही नहीं है। केयरिंग तो आप रहेंगे, आप अवेयर तो रहेंगे, लेकिन डिवाइन पे ट्रस्ट है, ईश्वर है ना मेरे साथ, वो सब संभालेंगे। गलती करूंगा या करूंगी तो डिवाइन तुरंत संभाल लेंगे मुझे, क्योंकि आप, आप समझ चुके हो कि आप ज़रा सी भी गलती करते हो तो डिवाइन आपको तुरंत वहाँ पे सबक सिखा देंगे, तुरंत आपका काम बिगाड़ देंगे, तुरंत आपके साथ कुछ भी, मतलब आप अगर गलती कर दोगे तो ज़रूर आप, आपकी गलती सामने सामने ला दी जाएगी, दूसरों के सामने ला दी जाएगी। आप छुपा के कोई काम करोगे अब वो सही नहीं होगा तो वो सबके सामने ला दिया जाएगा, दूसरों की चोरी छुप जाएगी लेकिन आपकी नहीं छुपती होगी। तो वो सब इसलिए करा गया है कि आप, आप डिफरेंट हो, आप ईश्वर के बच्चे हो, आप ईश्वर के दिए हुए उद्देश्य को करने आए हो और आप दुनिया जैसा काम करोगे, दुनिया से मैच नहीं करते हो आप, आप डिवाइन से मैच करते हो, आप दुनिया बनाने वाले से मैच करते हो, वो करने आप आए हो। तो आप अगर दुनिया से मैचिंग वाले काम करोगे तो डिवाइन तो ये मैचिंग बिगाड़ेंगे ना। तो दुनिया से आपकी मैचिंग बिगाड़ी गई है बस, और कुछ नहीं है। आपको डिवाइन कह रहे हैं कि तुम मेरे से मैच करते हो, इसलिए जो मैं कह रहा हूँ वो करो मेरे हिसाब से, चलो तुम और मैं तुम्हारा हूँ। तो आप ट्विन फ्लेम सोलमेट जर्नी में हो और आपके यूनियन के लिए जो एनर्जी ज़रूरी है उस एनर्जी में आपको लाने के लिए भी ये सब कुछ हुआ है। देखिए आप ये ब्लॉकेज रिलीज क्यों हुए हैं, क्योंकि शिव शक्ति की यात्रा में आप हो, इसमें ब्लॉकेज रिलीज होते हैं और जैसे जैसे ब्लॉकेज रिलीज होते जाते हैं वैसे वैसे यूनियन की ओर बढ़ते जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए टू ऑफ कप्स और थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी, यानी आपको अपने ट्विन के साथ में यूनियन सेलिब्रेट करना है, तो उसके लिए क्या आपको पूरी तरह से प्योर नहीं होना होगा, आपको अपने सारे ब्लॉकेज रिलीज नहीं करने होंगे क्या? तो वो सब तो करना पड़ेगा ना। तो डिवाइन ये कह रहे हैं बेटा तुझे यूनियन चाहिए ना, तो ये सारी चीज़ें तो क्लियर करना होगा। अब एक बच्चा कह रहा है कि मुझे, मुझे बाइस्किल चाहिए या फिर मुझे, मुझे, मुझे फ़ोन चाहिए, एज, एज गिफ्ट में मुझे फ़ोन चाहिए, तो उसके फादर कह रहे हैं बेटा पहले पढ़ ले अच्छे से, मुझे, मुझे टॉप करके दिखा, टॉप करेगा तब जाके तुझे फ़ोन भी मिलेगा, तो तब जाके तुझे जो गाड़ी कार तुझे जो चाहिए वो मैं, जो तुझे गिफ्ट चाहिए मैं तुझे दूंगा, पहले, पहले टॉप करके दिखा, पहले लर्निंग तो कर, इतना सब, इतना सब लर्न करके दिखा। और माँ जब पढ़ाती है घर में तो वो, वो ऐसी कोशिशें करती है बेटा तुझे, तुझे अपनी पसंद की चीज़ खानी है ना, ये चैप्टर लर्न करके दे मुझे। <laughs> तो वो सब आपके साथ हुआ है। मुझे, मैं फिर कह रही हूँ मुझे बच्चों वाली एनर्जी बहुत फील हो रही है कि कोई है जो अपने भगवान से बच्चों की तरह बातें करता है और कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। वही, वही चीज़ आपके भगवान भी आपको अपने बच्चे ही, बच्चे की तरह ही ट्रीट करते हैं वो। तो आपके यूनियन के लिए ये सब ज़रूरी था, आपके यूनियन के को अचीव करने के लिए ये सारे ब्लॉकेज, जो कुछ भी आपके साथ हुआ है वो ब्लॉकेज वो वाले रिलीज करे गए हैं जो आपके यूनियन में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे थे, यूनियन में बैरियर क्रिएट कर रहे थे आपके यूनियन में आने के लिए। सेलिब्रेशन, आपने ट्विन के साथ सेलिब्रेट करना है, आपने सोलमेट के साथ सेलिब्रेट करना है, आपने ट्रू लव जिसको आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, जिसको आप चाहते हो कि हे भगवान ये ज़िंदगी में वापस आ जाए, तो उसके वापसी के लिए, उसके साथ सेलिब्रेशन के लिए आपके ये सारे इश्यूज हील, हील होना ज़रूरी था। बॉटम ऑफ द डेक देखिए, four of wands. Four of wands का मतलब आप समझते हैं यूनियन। यहाँ पे मुझे मैरिज भी फील हो रही है। अगर आप अपने पर्सन से मैरिज मैनिफेस्ट कर रहे हो, मैरिज चाहते हो, तो यहाँ मैरिज भी हो रही है। ये तीनों कार्ड देखिए, ये क्लाइमैक्स हैं, ये क्लाइमैक्स हैं, ये तीनों कार्ड देखिए। टू ऑफ कप्स, यानी आप, आप एक हैप्पी कपल बनने वाले हो, और सेलिब्रेशन, हैप्पी कपल बनोगे तो सेलिब्रेट तो करोगे, और ये हैप्पी कपल कैसे बन रहे हो, शादी कर रहे हो, उनकी तरफ से कमिटमेंट आ रहा है, कोई सॉलिड कमिटमेंट, मैरिज का कमिटमेंट भी हो सकता है या लाइफ टाइम, जिस तरीके का आप चाहते हो वैसा कमिटमेंट आ रहा है। तो यहाँ तक लाने के लिए, कहाँ लाने के लिए, आपका ट्विन जिसको आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, सोलमेट हो, कोई भी हो, ट्रू लवर हो, या आप हस्बैंड वाइफ हैं और अगर आप सेपरेट हो गए हो तो उसको वापस लाने के लिए साथ में, यानी आपकी ये मैरिड लाइफ अच्छे से गुजरे, यानी अब आप जो, जो कपल बन रहे हो ना, तो हैप्पी कपल प्रूफ हो जाओ, मिसाल बनो, प्रेम की मिसाल बनो, जैसे राधा रानी और केशव जी थे, जैसे माता सीता राम जी थे, ऐसे लैला मजनू थे, हीर रांझा थे, तो ऐसे बन, ऐसे बनने के लिए, ऐसी मिसाल बनने के लिए आपका, आपके और आपके पर्सन की प्योर सोल का प्योर होना ज़रूरी था। वही डिवाइन कर रहे थे, वही डिवाइन कर रहे हैं। आपके साथ कुछ भी गलत नहीं हो रहा। आपके यूनियन के लिए, आपकी हैप्पी मैरिड लाइफ के लिए, ज़िंदगी भर की खुशियों के लिए, आपके स्पिरिचुअल और मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड की हैप्पीनेस के लिए, दोनों की सक्सेस के लिए, स्पिरिचुअली सक्सेस के लिए और मटेरियलिस्टिक सक्सेस के लिए आपकी सोल से ये सारे ब्लॉकेज, ये मैट्रिक्स की लेयर हटना ज़रूरी था। इसीलिए आपके साथ ये थोड़े डिस्टर्बिंग इंसिडेंट हुए हैं, आपके काम रुके हैं, आपकी इंसल्ट भी हो सकता हुई हो, मतलब पेन मिला है आपको, किसी भी तरीके से आपको मिला हो, तो वो सारे पेन इसीलिए मिले हैं ताकि आप हर ब्लॉकेज में बोल चुकी हूँ, लस्ट, फियर, इनसिक्योरिटी, कोडिपेंडेंसी, इन सारे काम क्रोध, लोभ, मोह, सारे विकारों से, मतलब विकार मुक्ति के लिए, अगर मैं एक सेंटेंस में बोलूँ तो विकार मुक्ति के बाद ही यूनियन होता है। तो यूनियन के लिए, विकार मुक्ति कराने के लिए आपके साथ ये सारी कुछ निगेटिव इंसिडेंट आपके साथ हुए हैं, आपको पेन मिला है, सिंपल सी बात है, आपको पेन मिला है सिर्फ आपके यूनियन को कराने के लिए, और पेन यूनियन को कराने के लिए प्योर होना ज़रूरी था, इसलिए ये सारे ब्लॉकेज क्लियर करे गए करे गए हैं। आपकी ज़िंदगी में थोड़ी सी मुश्किलों का आपने सामना किया है। वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबा हो चुका है, फिर भी मैं थोड़ी सी ब्लेसिंग्स देख लेती हूँ, डिवाइन की ब्लेसिंग्स और क्या है आपके लिए, अदरवाइज वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है। देख लेती हूँ डिवाइन और आपको क्या ब्लेसिंग दे रहे हैं। डिवाइन ने वैसे ही बहुत सारी ब्लेसिंग दे दी हैं यहाँ। ओ माय गॉड, अब मैं क्या कहूँ, यूनियन कंफर्म कर दिया यूनियन की, यूनियन के डिवाइन ये कह रहे हैं कि हाँ हाँ मैंने सब कुछ इसीलिए किया है क्योंकि मुझे यूनियन कराना था इन दोनों का, इनका मुझे यूनियन कराना है। आ, पता नहीं मेरे टोन में ऐसी हक वाली हो रही है कि हाँ मुझे यूनियन ही तो कराना था इसलिए तो मैंने किया था ये सब। यहाँ पे देखिए ये जो देखिए ये कह रहे कह रहे हैं सीइंग गॉड, सीइंग गॉड, आपका डिवाइन पे ट्रस्ट डेवलप करने के लिए, आपको डिवाइन से ज़्यादा कनेक्ट करने के लिए, क्योंकि दर्द होता है ना तभी सोल पुकारती है कि हे ईश्वर बचा मुझे, तो वही आपने किया। बच्चा जो भाग रहा था ना, जब उसके सामने प्रॉब्लम आई तब तब जब जब फादर चपत लगाते हैं तब बच्चा भागता है अपनी माँ की ओर कि मम्मा मुझे बचा लो ना, वही हुआ है। तो आपके सामने ये प्रॉब्लम्स इसलिए आई हैं ताकि आप ईश्वर को पुकारो, और ईश्वर को जब पुकारोगे ना, ईश्वर को यानी डिवोशन के पाथ पे चलोगे, जब डीएफ डिवोशन के पाथ पे चलती है, एक सोल डिवोशन के पाथ पे चलती है, तब उसकी ज़िंदगी में सारी चीज़ें अपने आप हो जाती हैं। मतलब यूनियन हर चीज़ से, यूनियन मतलब योग, योग प्रॉस्पेरिटी से योग, एंड नेम एंड फेम से योग, और अपने ट्विन से तो योग होना ही होना है, यूनियन तो होना ही होना है। यहाँ पे राधा कृष्ण मतलब ऑलरेडी यहाँ पे मतलब दोनों कार्ड एक साथ टर्न हुए और दोनों कार्ड में क्या था देखिए, इटर्नल सॉरी इटर्नल सोल। यहाँ पे सीइंग गॉड आपको डिवोटी बनाने के लिए एक एक स्ट्रॉन्ग डिवोटी कि जिसका डिवाइन पे ब्लाइंड फेथ है, वो डेवलप करने के लिए आपको मुश्किलों से गुजारा गया है। और जैसे ही स्ट्रॉन्ग फेथ होता है, ब्लाइंड फेथ होता है, आप यूनियन में आ रहे हो। ये सेकंड क्लैरिफिकेशन है। आ, पहले जो उस उस टैक्स से मैं आपको बता चुकी हूँ कि यूनियन के लिए, आपके यूनियन के लिए मैं तीनों कार्ड अब एक साथ दिखाती हूँ। ये कार्ड भी मैं एक साथ ही दिखाती हूँ, तब आपको और सही से समझ आएगा। देखिए यहाँ पे मैंने बोला था आपके ट्विन फ्लेम सोलमेट को आपकी ज़िंदगी में वापस लाने के लिए आपके ब्लॉकेज क्लियर करे गए हैं, इसलिए मुश्किलों से गुजारा गया है। सेलिब्रेट ज़िंदगी खुशियों से गुजरे, यूनियन में शादी वगैरह के लिए शादी हो आपकी। और फिर देखिए खुद भगवान कृष्ण और राधा रानी आई हुई हैं, तो यानी यूनियन में आने के लिए ट्विन फ्लेम स्ट्रॉन्ग साइन है। देखिए ये भी ट्विन फ्लेम है और ये भी ट्विन फ्लेम है और यूनाइटेड हैं। तो आपको यूनियन में लाने के लिए आपको इन चैलेंजेस से गुजारा जा रहा है। तो जो चैलेंजेस हैं उनसे बिल्कुल नहीं डरिए, बिल्कुल आप ये मान लीजिए चैलेंजेस हैं तो क्या हुआ, वो चैलेंज भी आप अपने ईश्वर की गोद में बैठ के फेस कर रहे हो, ईश्वर हैं आपके साथ। वीडियो लंबा हो चुका है इसलिए मैं अब और ज़्यादा नहीं बोलूँगी। ओवरऑल जो कुछ भी मुश्किलें हैं वो सिर्फ आपको यूनियन में लाने के लिए हैं, आपका यूनियन ज़रूर होने वाला है, इसलिए इन मुश्किलों से बिल्कुल मत डरिए, बिल्कुल ट्रस्ट में रहिए कि ईश्वर आपके साथ हैं और आपके साथ बेस्ट होगा। बस बेस्ट होगा नहीं, हो रहा है, सब कुछ बेस्ट हो रहा है। इस ट्रस्ट में आपको हमेशा रहना है, आपकी ज़िंदगी में सब कुछ अच्छा होगा।
तो डियर फ्रेंड्स, डियर व्यूअर्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मुझसे अगर बात करना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। पर्सनल रीडिंग, हीलिंग, गाइडेंस के लिए, हॉरोस्कोप दिखाने के लिए, ड्रीम डिकोडिंग के लिए, जिस तरीके की भी आपको हेल्प चाहिए उसके लिए आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मुझे मैसेज कीजिएगा। मैं, मेरे पास इतना टाइम नहीं हो पाता है कि मैं सबको ज़्यादा टाइम दे सकूँ। मैं टेन मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं दे पाती हूँ। अगर आप फर्स्ट टाइम मुझे कॉल करते हैं, आप प्लीज़, आपको डिटेल बात करनी है, आपको ज़्यादा आप, आपको अगर गाइडेंस चाहिए तो आप अपॉइंटमेंट लीजिए जो कि चार्जेबल होता है। अपॉइंटमेंट लेके आप पेमेंट करके आपको मैं प्रॉपर गाइडेंस दे दूंगी, लेकिन बहुत सारी कॉल्स आती हैं तो मैं यूं ही हर किसी को एक एक घंटा नहीं दे सकती हूँ। मैं मतलब मैं इंसान हूँ, भगवान नहीं हूँ, इतना ज़्यादा टाइम मैं नहीं दे पाती हूँ। अपॉइंटमेंट आप लेते हैं तो मैं शेड्यूल मेंटेन कर लेती हूँ कि हाँ अब मुझे इस पर्सन से बात ही करनी है। तो अगर आपको आधे घंटे या एक घंटे बात करनी है, डिटेल आपको गाइडेंस चाहिए, तो प्लीज़ आप अपॉइंटमेंट लीजिए और उससे पहले आप मुझे प्लीज़ व्हाट्सअप कीजिए, आपकी कोई प्रॉब्लम है वो भी शेयर कीजिए। मुझे जब टाइम मिलेगा तब मैं आपको आंसर कर दूंगी, मैं व्हाट्सअप पे आपको रिप्लाई कर दूंगी। मैं पाँच या दस मिनट से ज़्यादा बात नहीं कर पाती हूँ अगर आप अपॉइंटमेंट नहीं लेते हैं तो। वो मेरी मजबूरी है क्योंकि दूसरे क्लाइंट भी ऑनलाइन होते हैं, उनको भी नीड होती है। तो प्लीज़ मैं मुझे मुझे विश्वास है आप सब पे, आप मेरी ये प्रॉब्लम समझेंगे। आप प्लीज़ अपॉइंटमेंट लेके बात कीजिएगा, वो जो कि चार्जेबल है। अदरवाइज़ आपकी कोई प्रॉब्लम है तो या तो कमेंट में लिख दीजिएगा, मैं कमेंट में रिप्लाई कर देती हूँ, या फिर व्हाट्सअप कीजिएगा। लेकिन बात करने के लिए सॉरी मैं यहाँ बोलूँगी कि मेरे पास इतना टाइम नहीं होता है आप ही लोगों के लिए, आप ही व्यूअर्स के, आप और दूसरे भी भाई बहन होते हैं जिनको गाइडेंस की नीड होती है। तो अगर मैं ऐसे ही एक एक घंटे बात करूँगी तो जो बहुत ज़्यादा नीडी है, जिसको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जो पेमेंट कर रहा है, जो अपॉइंटमेंट ले रहा है, उसको टाइम देना मुझे मुश्किल हो जाएगा। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आपको अगर ज़्यादा बात करनी है, डिटेल आधा घंटा एक घंटा बात करनी है, आपको गाइडेंस चाहिए अगर, तो प्लीज़ आप अपॉइंटमेंट लेके, जो कि चार्जेबल है, आप बात कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप कमेंट कर सकते हैं और व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। God bless you.